मदिप्रदेश के अधिकांश हिस्सों में भीशण बारिश के चलते जन जीवन अस्तिवेस्थ हो गया है। कई जगा बार जैसे हालाद बन जाने के बाद मुखी मंतरी शिवरास सिंग ने अतीव रिष्टी वाले इलाकों का हवाई सर्वे किया। इस मौके पर शिवरास सिंग चोहान ने कहा पिछले 48 घंटों में प्रदेश में भीशण वर्षा हुई है। कई जिलों में बारिश ने पुराने रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं। वहीं बारिश के चलते जन जीवन अस्तिवेस्थ हो गया है। खोलने पड़े हैं। और कई जगा नदियां खत्रे के निशान के ऊपर बह रही है। विदिशा चले में बेतवा और उसकी सहायक नदियां उफान पर है। कई गाउं खिरे हुए हैं। गुना में पारवती नदी भी खत्रे के निशान के ऊपर बह रही है। और कुछ गाओं में चल भराओ की स्थिती है अब नर्मदा जी में चल स्थर कई जगा कम हो रहा है लेकिन नेमावर जैसे स्थानों पर चल स्थर बढ़ भी रहा है शिवराज ने कहा कल से लगतार मैं स्थिती पर नजर रखे हुए हूँ रात को भी सिचुएशन रूम से और आज सुबर भी सारे जिलों से चुड़कर हमने हर आवश्यक कदम उठाने का प्रयास किया है भोपाल की सडकों पर मैं रात में भी घुमा था सभी जिलों में असामान्य वर्षा हुई है प्रशासन लगतार सक्रिये है भोपाल, विदिसा, राजगर, गुना, राइसेन, सीहोर, नर्मदापुरम, जबलपुर, कुलाकर देखे तो मध्य मध्यप्रदेश और पूर्वी मध्यप्रदेश में है बर्षा ने पिछले सारे रिकार्ट तोड़ दिये हैं, इसके कारण बांध लवालब भरे हैं, कई बांधों के गैट खोलने पड़े हैं, और कई जगे नदियां खत्रे के निसान के उपर बह रही हैं, विदिसा जिले में बेतवा नदी और बेतवा की सहयक नदियां उफान पर हैं, कई गाओं घिरे हुए हैं, गुणा में पार्वती नदी भी, खत्रे के निसान के उपर बह रही हैं, और कुछ गाओं में जल भराओ की इस्थती हैं, अब नर्मदाजी में, जल इस तर कई जगे कम हो रहा हैं, लेकिन निवावर जैसे इस्थानों पर बढ़ भी रहा हैं, कल से लगातार, मैं इस्थती पर नजर रखे हुए हूँ, रात को भी सिच्वेशन रूम से, प्रास सबेरे भी सारे जलों से जुड़के हमने हर आवसक कदम उठाने का प्रयास किया हैं, भोपाल की सलकों में मैं रात में भी घूमा था, इन सभी जलों में अस्मान ने बरसा हुए हैं, स्यम शिवराज ने कहा, आगर मालवार अतलाम शाजापुर इन में भी लगतार नजर रखे हुए हैं, और निचलिस स्थान पर जो लोग हैं उन्हें उपर बसाने का लगतार प्रयास किया जा रहा है, मैं सभी प्रदेशवासियों से कहना चाहता हूँ, जो बार से प्रभावित हैं, संकट की घड़ी में मैं और प्रदेश की सरकार आपके साथ खड़ी है, हम राहत और बचाओ के कारियों में भी कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, और उसके बाद जो नुकसान हुआ है, उस नुकसान की भरपाई करने का भी हम भरपूर प्रयास करेंगे, आप धैर और सयम से काम लें, मैं भी बार प्रभावित छेत्रों में निकल रहा हूँ, आपके साथ पूरा प्रशासन सरकार और मैं खड़ा हूँ, धैरे रखें संकट की इस खड़ी से हम बाहर निकलेंगे, सियम शिवराज ने CS, SCS राजोरा के साथ पैठक कर प्रदेश में लगातार हो रही बारिश का संग्यान लेते हुए संबंदिच जिला प्रशासन को निर्देश जारी किये हैं, आगर मालवा, रतलाम, साजापुर, इन जिलों में भी हम लगातार नजरे रखे हुए हैं और नीचे इस्थान पर जो लोग हैं, उन्हें उपर बसाने का लगातार हम प्रयास कर रहे हैं। मैं सभी प्रदेश वास्चियों से कहना चाहता हूँ, जो बार से प्रभावित हैं, संकट की घड़ी में, मैं प्रदेश की सरकार आपके साथ खड़ी हैं, हम राहत और बचाओ के कामों में भी कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, और उसके बाद जो नुकसान हुआ है, उस नुकसान की भरपाई करने का भी भरपूर प्रयास करेंगे, आप धैरी और सैयम से काम लें, मैं भी बाद पीड़ी छेत्रों में निकल रहा हूं, और आपके साथ पूरा प्रशासन सरकार और मैं खड़ा हूं, धैरी रखें, संकट की इस घड़ी से हम बाहर निकलेंगे, सीम शिवराज ने कहा, थिती अभी नियंतरण में हैं, लेकिन नर्मदा बेतवा बेसिन के चिलों को अलर्ट पर रहने को कहा गया है, भोपाल के बेरसिय तहसील अंतरगाताने वाले हिंगोनी और चनकपुरी गाउं टापू बन गए हैं, और पानी लगतार बढ़ रहा है, जिसके चलते लोगों ने घरों की छटों पर या उचाई पर शरन ले ली है, लगबक 300 लोग पानी में फसे हुए हैं, प्रशासन और पुलिस बोट की मदद से रैस्क्यू कर रहा है, तखेडी इस्तित हलाली नदी लगातार उफान पर है, पुल पर आया पानी बरकरार है, इट खेडी थाने में घुट्टो घुट्टो तक पानी घुसा, मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान ने बीच रात अतीव रष्टी को लेकर समीख्या की, सीम हाउस में बनाये गए कंट्रोल रूम से मुख्यमंत्री ने प्रभाविच जिला प्रशासन से बात कर जानका मुख्यमंत्री शिवरास सिंग चोहान ने विदीशक अलेक्टर से फोन पर जिले में राहत और पचाव कारे की भी जन करी ली फोपाल में अब भी रुक रुक के बारिश का दोर जारी है, राजधानी में आस्मानी आफट ने मचाई तबाही, फोपाल में 500 लोगों को सुरक्षित इस्थानों पर पहुँचाया गया, सभी राजस्व अधिकारियों और अन्य विभात के अधिकारियों को 24 घंटे अलर बारिश की वज़स से फ्लाइट्स को डाइवर्ट करना पड़ा है, रास्ते बंद होने के चलते बड़ी संख्या में बस भी कैंसल हुई है, इस दोरान मुख्यमत्री चोहान ने विदीशा कलेक्टर से अती वर्षा की स्थितिगी जानकारी प्राप्त की और आवश्यक कार लोगों की सुरक्षा के लिए आवश्यक सजकता रखी जा रही है, कलेक्टर सीहौर ने बताया कि सोमल बाड़ा में जलस्तर जादा था, करीब देर सो नागरिक को सुरक्षित किया गया है, आवश्यक खादिसामगरी दूद आदीद दिया जा रहा है, कलेक्टर गुना ने आपता दल बुलाए गए हैं, जरुरत पड़ी तो यह दल कारे करेंगे, सीम शिवराज के निर्देश के बाद सरकार के मंतरी एक्षन में आये हैं, जिकित सशिक्षा मंतरी विश्वास सारंग बोर्ट कलब पहुँचे, भारी पारिश के चलते फोपाल क्रूज को हुए न प्रिसासन लगातार सक्री है, पिछले 24 घंटे में हमने 405 व्यक्तियों को जो गाउं में घरी हुए थे रेस्क्यू करके बाहर निकाल आएं, लगवक 2300 लोगों को सुरक्षित उंचे इस्थानों पर पहुँचाया गया है, अकेले विदिसा जिले में ही अठारा राहत प्रिक्रों में 1200 लोग रुके हुए हैं और लगातार भोजन और आवस्थक सारी व्यवस्थाएं करने का प्यास किया जा रहा है, विदिसा में लगातार, कई गाउं में रेस्क्यू आप्रेसन चल रहे हैं, विदिसा और गुना जिले के, पच्चीस गाउं बाढ़ में घिरे हुए हैं, अभी हमने प्लान किया है, कई विदिसा और गुना जिले के, दस गाउं में जो लोग घिरे हुए हैं, उनको दो हैलिकाप्टर के माध्धम से, एर लिफ्ट किया जाएगा, और वहां हैलिकाप्टर भेजे जा रहे हैं, राजगर जिले में आठ रहात सिवरों में, पास्तों लोगों को ठेहराया गया है, काली सिंद्ध पारवती चंबल नदी के जलिस्तरों पर भी, हम निरंतर नजर रख रहे हैं, एंडी आरफ की टी में, और एजडी आरफ की टी में, लगातार रेस्क्यू आपरेशन में लगी हुई है, नर्मदापुरम में एंडी आरफ की दो टीम, विदिसा में दो, जबलपुर में एक, सियोहर में एक, भुपाल में एक, गुना में एक, और ऐसी एजडी आरफ की, विदिसा में चार, राजगर में दो, गुना में तीन, ये टी में लगाता रेस्क्यू आप्रिसन चला रही है वोट के माध्धम से नाओ के माध्धम से लोगों को निकालने का काम कर रही है हमने एर लिफ्टिंग की विवस्था के लिए एक हेलिकाप्टर रवाना कर दिया, दूसरा हेलिकाप्टर भी आरा और तीसरा भी हमने बुलवाया है रबंधनात तग्ओर तग्ओर अफ्यॉ इनुट्छ इन थे पिनियर में इन श्किल्द रविब्बंट्रॉ रविजिन एम इनुट्छ ट्ग्ओ यंवर्स्ट से लूर्य। रबंधनात तग्ओर तग्ओर एंशिवनिद्ध नुट्छ एंजिविन रेंदनीड डहिए आप देख रहे हैं दखल न्यूल